जय गुरु जी जय माता दी। तो दोस्तों, मैं Chetna Kalra, tarot card reader, switchword healer, motivational counsellor. तो जो मैंने सीरीज़ शुरू की है Tarot cards and switchwords, अगर कोई भी कार्ड निकलता है तो उसके आपके सिचुएशन के अकॉर्डिंग मीनिंग मिलता है आपको, आपको यूनिवर्स से गाइडेंस मिलती है। तो उन्हीं के बेस पर हमें रेमेडी अगर आपको देंगे, अगर आप खुद ये रेमेडी यूज़ करेंगे या अपने क्लाइंट को रेमेडी देंगे तो उसको अपनी अगर अच्छी सिचुएशन है उसे और बेटर करने का मौका मिलेगा। और अगर कोई सिचुएशन ख़राब चल रही है तो ये switchwords उसको दवाई की तरह काम करेंगे। तो अगर कोई भी कार्ड आए, हर कार्ड का switchword है जो कि मैं सीरीज़ के हिसाब से आपको रोज़ एक switchword देने की कोशिश कर रही हूँ। तो अगर हमारा switchword आए, ये कार्ड आए हैंग्ड मैन, तो आप समझते हैं हैंग्ड मैन का मतलब जो भी सिचुएशन है वो अभी इस टाइम रुकी हुई है, थमी हुई है, मतलब आप खुद परेशान हैं, आप अपनी चीज़ों से परेशान हैं, आप डिसीज़न नहीं ले पा रहे और लोगों से भी आपके अच्छे रिलेशन नहीं है। अगर आपने कोई बिजनेस की अपॉर्चुनिटी आई है, आते आते वो रुक गई है, आपके रिश्ते की बात हो रही है तो वो रुक गई है, तो इस सिचुएशन में जो हम आपको switchword देंगे वो देंगे क्लाइंब। आप switchword क्लाइंब को चैट करें, आपके रुके हुए काम बनने लग जाएंगे और आपका व्यू पॉइंट, आपका पॉइंट ऑफ व्यू और परसेप्शंस बदल जाएंगी। चू आपकी जो परसेप्शंस है और व्यू पॉइंट है वो बदल जाएगा। आ, मतलब आपका नज़रिया प्लस जो आपने एक बना लिया कि नहीं मेरा ये काम नहीं होगा, वो सब बदल जाएगा। तो दोस्तों, जब भी हैंग्ड मैन का कार्ड आए, the hanged man, तो उस सिचुएशन में आप क्लाइंब, क्लाइंब switchword को यूज़ कीजिए, डेफिनेटली आपको फ़ायदा मिलेगा। आप जिस भी सिचुएशन में उससे बेटर आपकी सिचुएशन हो जाएगी। अगर आपका कोई काम रुका है तो बन जाएगा, आप बेटर महसूस करेंगे। कई बार हम अपने अंदर ही घुटन महसूस करते हैं, हम खुद ही कुछ नहीं सोच पाते कि हमें क्या करना है, हम काम नहीं कर पाते। तो उस सिचुएशन में आप क्लाइंब switchword को यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा। इसी तरीके से अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझसे बात कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगी आपकी हेल्प करने की ताकि आप लाइफ में सक्सेसफुल रहें।
और खुश रहें। Thank you so much.